करें लूडा क अबश्य वैंक जाल सब्लाइन शक्राइर है रियहित हैं किसे वीडियों वा इस वीडियो में आपके की साही में आपके साथ करने चाहर रहे हैं अगे वेडियोय नचel इस इंडो विस्टन ड्रिस के लिए मैंने यहाँ पे फ्लोरल प्रिंट वाली साई ली है और यहाँ पे साड़ी की जो डिजाइन है वो स्टार्टिंग से लेकर एंड तक दिल्कुल सेम है तो सबसे पहले मैं यहाँ पे एक किनारा लोंगी साड़ी की उनके दोनों को पकड़ मैं यहाँ पे नोट बना लोंगी और उसे अपने दूसरे शोल्डर पे रख लोंगी तो साड़ी को इस तरही के से रखने के बाद इनका जो रेस्ट और फैब्रिक होगा वो पीछे की साइड हमारा चला जाएगा तो पीछे की साइड में बच्चवे फैब्रिक को हमें पक आओगे तो इसमें उस तरीके का वाटरफॉल टाइप का जो प्लीट सोंगे वो अच्छे से नहीं आपाएंगे तो इसलिए आपको बिल्कुल मीडियम साइज में नॉर्मल वाली प्लीट्स बनानी है और जब ये प्लीट्स बन जाए तो उसके बाद आपको इन्हें सेट् साइड में अपने आपको टक कर लेना है कि इस तरहिके से आपको यहां पर टक कर लेनी है और जब ये टकिंग हो जाए उसके बाद आपको क्या करना है कि बिल्कुल एपकी प्लीट्स बनाई ति उसके मीडियम याले पार्ट को आपको लेना है के लिए मैंने ऐसा किया है आप भी वैसा कर सकते हो और उसके बाद आपको इंहें अपने फ्रन्ट में कि आप जो भी सेटे हो चाहिए बे Corn करते हो या लेगिंस वियर करते हो आप अपने लेगिंस में दख कर सकते हो कि जब आप दोनों पैरों को एकीक करके दोनों पैरों पे टकिंग कर लोगे फैब्रीक की तो फ्रंट का लुक आपका थोड़ा सा आपको सेट करना होगा और उसके बाद आपको जैसा ठीक लगे आप उतने डिस्टेंस में इन्हें तक कर सकते हो तो जब यह टकिंग आपकी कम्प्लीट हो जाएगी तो आपका बैक लुक के लिए यहां पे जो यह खुला हुआ दिख रहा है इसको आपको पकड़ना है और एक सेफटी पिन से इन्हें आपको सेक्यूर कर लेना है तो मैं ठीक वैसे ही कर रही हूँ इनको अच्छे से पकड़कर मैं यहां पे सेफटी पिन से सेक्यूर कर लूगी तो ये लोग कुछ इस टाइप का आएगा आपका बैक से फ्रंट में ये जो खुला पार्थ है इसे भी हमें पकड़ना है और एक safety pin की help से इन्हें secure कर लेना है मैं अभी आपको नस्दीक से भी दिखाऊंगी कि आप कैसे safety pin यूज़ कर सकते हो तो इनके दोनों जो border वाले line है इनको पकड़ कर अंदर की तरफ करते हुए मैं यहाँ पर safety pin यूज़ कर लूँगी ओकी तो अब हमारे जो hands के पास fabric है वो कुछ जादा ही चौड़ी चौड़ी है तो इनको पकड़ के भी मैं पीछे के side में इन्हें safety pin से secure कर लूँगी और इससे back का लूँग और भी जादा प्यारा लगएगा तो जब यह safety pin से secure हो जाए फिर lastly आप अपने denim में जो belt यूज़ करते हो वो belt आप इस dress में यूज़ कर सकते हो एंड यह रहा हमारा dress का final look तो इसका जो lower look है वो बहुत ही जादा प्यारा आया है आप देख सकते हो धोती style में यह है तो यदि वीडियो आप सबको पसंद आई है तो आप वीडियो को like कर सकते हो और चैनल पर यदि आप new आया हो तो चैनल को subscribe करके आप bell icon को hit कर सकते हो तो अब मैं आप सबसे मिलती हूँ अपनी अगली next वीडियो में so till then take care and bye bye